अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल, मैं हूं Raja Aadam. Welcome to A mart hair and skin laser clinic presents Adam's Apple open mic session. तो अगर आपके पास भी टैलेंट है और आपको लगता है आप इस सेट पे आ सकते हैं एंड लोगों के सामने अपने आप को प्रेजेंट कर सकते हैं, नो मैटर कोई भी कैटेगरी हो, because हम ओपन माइक ले आ रहे हैं kashmir के तमाम कैटेगरीज के लिए। सो अगर आपके पास भी है टैलेंट, रजिस्टर नाउ, आपके स्क्रीन पे नंबर दिए हुए हैं। आज हम जिस गेस्ट से मिलने जा रहे हैं,
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है नज़ाकत अली ख़ान और मैं हूँ गांदरबल के तहसील लार से, लार के वलीवार इलाके से। शेर व शायरी में मैं अपना नाम सुल्तान अली ख़ान इस्तेमाल करता हूँ। हालांकि मैं ये नहीं समझता हूँ कि मैं कोई शायर हूँ या बहुत बड़ा कोई कलमकार हूँ, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि मेरे उस्ताद साहिबान की मेहरबानी है, अल्लाह ताला का करम है कि एक दुनिया में जो कुछ देखता हूँ या सुनता हूँ उसे अल्फे अपने अल्फाज में परो लेता हूँ। तो अपने तारीफ़ में बस मैं सिर्फ चार ही लाइनें कहूँगा कि मैं एक शय तमाशा हूँ, लोग उड़ाते हैं मजाक मेरा। कि मैं एक शय तमाशा हूँ, लोग उड़ाते हैं मजाक मेरा। पलट कर जवाब देना नहीं है मिजाज मेरा, पलट कर जवाब देना नहीं है मिजाज मेरा। तुम्हारी दौलत तुम्हारी शोहरत तुम्हें मुबारक, तुम्हारी दौलत तुम्हारी शोहरत तुम्हें मुबारक। कलम मेरी है दौलत मेरी, इल्म मेरा है ताज मेरा। <clears throat> मैं एज अ स्टूडेंट हूँ, student of Central University of Kashmir, pursuing law in second sem. लेकिन तालीम के अलावा मैं कुछ लिख लेता हूँ, शायरी लिख लेता हूँ। हालांकि ये शौक़ मुझे बहुत पहले से था, लगभग 2016 2017 से। लेकिन 2019 में जब मरहूम राहत इंदौरी साहब का उरूज पे शोहरत आई तो मैंने देखा कि इंसान इल्म इल्म अदब से भी कुछ ना कुछ बन सकता है। तो मैं उसी अंदाज़ में कुछ लिख लेता हूँ। अगला शेर मैं आजकल के दौर के उस उन लोगों के लिए लिखता हूँ जो आज के दौर के नौजवान हैं, आजकल के दौर जो कहते हैं प्यार है, जो आजकल के दौर का प्यार है, मैं उसके बारे में अगली चार लाइनें लिखना लिखी है मैंने। लिखा है कि बिगड़ी दो लिखा है कि बिखरी डोरों से कभी रिश्तों को बुना नहीं, बिखरी डोरों से कभी रिश्तों को बुना नहीं, हक को बातिल में कभी हक को चुना नहीं, हक को बातिल में कभी हक को चुना नहीं। अब तो भूल गया हूँ उसे, बस मलाल एक बात का है। अब तो भूल गया हूँ मुझे उसे, बस मलाल एक बात का है कि वो ख़ानदानी रईस है, ये पहले सुना नहीं। आ, इसी ज़मन में मैंने आ, अगला शायर भी लिखे हैं, अगली चार लाइनें भी लिखी हैं। लिखा है कि बड़ी मुद्दत से दिल पे एक सवाल लिखा है, बड़ी मुद्दत से दिल पे एक सवाल लिखा है, मेरी मोहब्बत को तेरे लिए ज़वाल लिखा है। बड़ी मुद्दत से दिल पे एक सवाल लिखा है, मेरी मोहब्बत को तेरे लिए ज़वाल लिखा है। सुना है कि बहुत अमीर हैं अब्बा तुम्हारे, सुना है कि बहुत अमीर हैं अब्बा तुम्हारे, तभी मेरी तकदीर में बहुत माल लिखा है।
तो चलो ये तो हो गए कुछ मजाकिया कलाम। तो चलो आज अब आते हैं कुछ सीरियस बात पे। अगली दो लाइनें जो मैंने लिखी हैं <clears throat> ये आजकल के दौर की सिर्फ सिर्फ आजकल के दौर की कहानी नहीं बल्कि हर दौर, हर हुकूमत या हर कहीं हर किसी दौर की कहानी है। तो लिखा है कि इंसानियत के जनाजे में उभरती सियासत देखी है, इंसानियत के जनाजे में उभरती सियासत देखी है, जहालत सरेआम और तालीम ज़ेर हिरासत देखी है। इंसानियत के जनाजे में उभरती सियासत देखी है, जहालत सरेआम और तालीम ज़ेर हिरासत देखी है। हमने देखा है कई फ़कीरों को तख्तो ताज संभालते, हमने देखा है कई फ़कीरों को तख्तो ताज संभालते और कई ताजदारों की लुटती विरासत देखी है। चलिए अगली कुछ एक नज़म लिखी है मैंने, तो ये नज़म मैं आपकी पेश खिदमत करता हूँ। लिखा है कि लिखना मुझे आता नहीं, लिखना मुझे आता है पर मैं हर बात नहीं लिखता, लिखना मुझे आता है पर मैं हर बात नहीं लिखता, हर एक दर्द नहीं लिखता, हर एक जज्बात नहीं लिखता, हर एक दर्द नहीं लिखता, हर एक जज्बात नहीं लिखता, नहीं लिख सकता मैं किसी अपने का यूँ धोखा देना, नहीं लिख सकता मैं किसी अपने का यूँ धोखा देना, और गैरों का हर गम में खड़ा रहना मेरे साथ नहीं लिखता। दिल चाहता है कि लिख दूँ सारी दौलत नाम तेरे, दिल चाहता है कि लिख दूँ अपनी सारी दौलत नाम तेरे, पर फिर बदल जाते ही हालात नहीं लिखता।
आहा, क्या बात है।
खाता हूँ हर रोज़ एक नया ज़ख्म दिल पे, खाता हूँ हर रोज़ एक नया ज़ख्म दिल पे, खाता हूँ हर रोज़ एक नया ज़ख्म दिल पे, लेकिन उन ज़ख्मों की अद्वियात नहीं लिखता। दिखता है खड़ा एक हजूम अवाम मुझे, दिखता है खड़ा एक हजूम अवाम मुझे, लेकिन उस अवाम में कोई अपना नहीं दिखता। सुना है कि वो अब भूल गया है मुझे, उड़ती उड़ती खबर आई है, सुना है कि वो अब भूल गया है मुझे, चलो उससे थे कभी कोई ताल्लुकात नहीं लिखता।
आहा, क्या बात है।
अभी तो बहुत कुछ लिखना था मुझे खिलाफ तेरे, अभी तो बहुत कुछ लिखना था मुझे खिलाफ तेरे, लेकिन चलो तू कहता है तो नहीं लिखता।
आहा,
तो अगले चंद अगले दो चार लाइनें लिखी है मैंने। तो लिखा है कि तेरे दिल से हिजरत कर चले हम किसी और जगह,
ओ हो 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 हो।
तेरे दिल से हिजरत कर चले हम किसी और जगह, ये मकाम हमारा नहीं चले हम किसी और जगह।
हाय हाय, क्या बात है।
ये मकाम हमारा नहीं, चले हम किसी और जगह। दफनाया गया मुझे जब तेरी गली के कब्रिस्तान में, दफनाया गया मुझे जब तेरी गली के कब्रिस्तान में। मैंने कहा दिखता है मुझे अपना महबूब यहाँ से, ले चलो मुझे किसी और जगह। तो अगली फिर कुछ मज़ाकिया शायरी पेश करते हैं। जी, मैं एक देसी आदमी हूँ, बैक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूँ और हम मिडिल क्लास फैमिली की खासकर जो आजकल के यूथ ही उनकी सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम जो है वो है पानी। क्यों है वो मैं बताता हूँ। तेरे इश्क में अगर गुमराह होना ना पड़ता, तेरे इश्क में अगर गुमराह होना ना पड़ता, तो बिस्तर ये कांटों का बिछोना ना पड़ता, तो बिस्तर ये कांटों का बिछोना ना पड़ता। हम भी होते मोमिने ज़माना अगर, हम भी होते मोमिने ज़माना अगर, पांच वक्त मुंह धोना ना पड़ता। तो चलिए आखिरी कुछ लाइनें पेश करते हैं। तो लिखा है कि कर में कल में दिल में भर डाली स्याही हमने, कल में दिल में भर डाली लहू की स्याही हमने, कल में दिल में भर डाली लहू की स्याही हमने, लिख डाली हर खुद बीती और मन चाही हमने, लिख डाली हर खुद बीती और मन चाही हमने। सुना है कि तू बना बैठा है कहीं गैरों को हम सफ़र अपना, सुना है कि तू बना बैठा है गैरों को हम सफ़र अपना, छोड़ दिए कहीं बेवफा राही हमने। एट the last सब तो आखिर में आप सबका शुक्रिया आ, मुझे सुनने के लिए। आजकल के दौर में जब कोई किसी की नहीं सुनता, आप लोग मुझे सुनने बैठे, उसके लिए शुक्रिया। और पूरी ऑर्गेनाइज़र टीम का भी शुक्रिया कि मुझे यहाँ बुलाया। तो आखिर की दो लाइनें में पहाड़ी शायर के, पहाड़ी कबीले के, पहाड़ी अदब के मशहूर शायर गुजरे हैं जनाब मरहूम मियाँ मोहम्मद बख्श साहब, उनके कलाम से इख्तिताम करता हूँ। हालांकि मुझे पता है कि सबको ये समझ नहीं आएगा, लेकिन मैं जानता हूँ मुझे सुनने वालों में बहुत से अब वो लोग भी होंगे जो इस ज़बान को समझेंगे, तो उनके लिए ये चार लाइनें में इन ये दो लाइनें मैं पेश करता हूँ। तो मरहूम मियाँ मोहम्मद बख्श साहब लिखते हैं कि बेजा यार हवाले रब दे मेले चार दिना दे, बेजा यार हवाले रब दे मेले चार दिना दे, उस दिन होसी ईद मुबारक जिस दिन फिर मिला गए। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह निगहबान।
क्या बात, क्या बात।